हेलो दोस्तों वेलकम है आप सभी कापके अपनी चैनल डेल्टा ट्रेडिंग ऑफिशल में तो चली इस वीडियो में बात करेंगे कि निफ्टी का आथ थजडे एक्सपाईर की दिन का मोंटम क्या था और उसे अपन कैसे कैप्चर कर सकते थे और उसके बात करेंगे कल आपन को बहुत अच्छी टेंडिंग मुव देखने को मिल सकती है तो चली इस वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले अगर आपने हमारे यूटीब चैनल को सब्स्राइब कर लें जहां पर आपको डेली निफ्टी और बैंक निफ्टी के प्रेडिक्शन की वीडियो मिल जिसका मतलब है इन डीसीजन के अगर आपन ऐसे बॉक्स की तरह मार कर लेते हैं तो यहां पर अपन को बहुत अच्छा है एक बॉक्स बनता हुआ देखने को मिल रहता के लिए और उसके बाद देखें तो इसी के अंदर हमें थोड़ा सा साइडवेज मोएंटम यहां पर क अगर मैं रिटेस्ट से कैलकुलेट करूं बॉक्स के तो वहां से कमें वन वे मूमेंट देखने को मिल है और उसके बाद देखें तो आमें सिर्फ ट्रैपिंग देखने को मिल है और अगर अपन देखें तो एक बहुत अच्छा मोएंटम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की मज सकती है आज थर्जडे के दिन तो यह था निफ्टी का आज थर्जडे के दिन का मोएंटम के अनलेसिस अब चलिए चलते हैं डेली टाइम फ्रेम में और वहां देखेंगे कि लॉंग टाम फ्रेम में कैसा क्या प्राइज एक्शन बना रहा है निफ्टी तो दोस्तों अपन को अगया वन डें टाइम फ्रेम में और यहां पर आपन को देखने को लेगा कि इस स्विंग लेवल से रिजेक्शन के बाद एक हमें बहुत अच्छा अपसाइट का मोएंटम देखने को लागा तो जो जो क्लियर करणा अपन को अपसाइड का मोएंटम को लेगा वो सकते हैं तो यह तो हो गई अपसाइड की मोएंटम की बाद निफ्टी में डाउनसाइड मगर इस लेवल की नीचे हमें डेली टाइम फ्रेम में क्लोजिंग देखने हो मिलेगी जो कि यह अराउंड 20,975 के आसपास का लेवल तो एक हमें डाउनसाइड मोएंटम देखने हो मि अपसाइड की मोमेंट अपन को कहा देखने हो मिलेगी अपसाइड में अगर यह वाल लेवल ब्रेकाउट करें जो कि अराउंड 21,337 का लेवल तो इसके उपर एक अपन को अच्छा मोएंटम उपर की तरफ देखने को मिल सकता है निफ्टी में जिसमें कि आपना फॉस्ट टार्गिटर गोण है यह लेवल जो कि है 21540 पार पस यह ओलटेवल फॉन्य थाण्रधक ट्रा भीकिया-उलटीर में अगर ट्वन थायगर अपन को अब अगर यह वाल लेवल ब्रेक्डाउन करें जो कि एरांड 21,060 का लेवल तो इसके नीचे कहा में डाउन साइड में मोइंटम देखने को मिल सकता है जिसमें कि जो अपना फर्स्ट टार्गेट रहेगा डाउन साइड का वो रहेगा 20,930 का लेवल और यहां पे अपनको गैप भी पेंडिंग देखने को मिल रहा है तो गैप फिलिंग स्टाइडिजी हमें बनते ही देखने को मिल सकती है और जो अपना थर्ड टार्गेट रहेगा फिर सीधे यह लेवल जो कि है 20,850 का और अपना फाइनल टार्गेट रहेगा यह वाला स्विंग लो लेवल जो कि है 20,770 के आसपास का लेवल तो यह कुछ इंपोर्टल लेवल थे डाउनसाइड में अगर 21,060 के लेवल को डाउनसाइड में ब्रेकडाउन करता है तो अगर निफ्टी इस रेंज में ट ब्रेकडाउट होने के बेट करेंगे जो कि है 21,337 का लेवल अपसाइड में यह वाल लेवल ब्रेकडाउन करें 21,060 के लेवल तो यह वह बहुत अच्छी टेंडिंग मूव देखने को मिल सकती जिस तरह भी ब्रेकडाउट यह ब्रेकडाउन करें निफ्टी तो उम्हीद इनल्ष करता हूँ कि आपको लेवल सरेलने से समझ में आग और आप इन लेवल को अपने चाट पे मार्क करके रिस्क मैनेजमेंट और मैनी मैनेजमेंट के साब से एजुकेशनल यूस के लिए हमारे फ्री एजुकेशनल टेलन हो जरूर जोइन करें जाम इंट्रेटिक लि झाल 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 झाल